Hello everyone, exam warrior में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग 1857 की क्रांति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, इस टॉपिक से आपके एग्जाम में 2 से 3 प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। और अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, भारत में शिक्षित मध्यम वर्ग ने, भारत में शिक्षित मध्यम वर्ग ने, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 1857 ईस्वी के विद्रोह में तटस्थता बनाए रखी थी। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी जो भारत में शिक्षित मध्यम वर्ग था उसने 1857 ईस्वी के विद्रोह का ना तो विरोध किया ना ही समर्थन किया, बल्कि वो तटस्थ थे। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। कुंवर सिंह 1857 में विद्रोह के प्रमुख नायक थे, वह निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? इंपॉर्टेंट है, पूछा गया प्रश्न है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बिहार से। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुंवर सिंह बिहार के भोजपुर जिले के गांव जगदीशपुर के निवासी थे। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र 1857 ईस्वी के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? कौन सा क्षेत्र 1857 ईस्वी के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, Chittor. Option B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी बात करते हैं, झांसी से 1857 की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो रानी लक्ष्मीबाई ने किया था। जगदीशपुर से किसने किया था? तो बाबू कुंवर सिंह ने किया था। लखनऊ से किसने किया था? तो बेगम हजरत महल ने किया था। ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, वर्ष 1857 के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसे उसके मित्र ने धोखा दिया तथा जिसे अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। वर्ष 1857 के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसे उसके मित्र ने धोखा दिया तथा जिसे अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, तात्या टोपे को। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1857 के विद्रोह के समय तात्या टोपे को उसके मित्र मान सिंह ने धोखा देकर अंग्रेजों को पकड़वा दिया। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का महत्वपूर्ण केंद्र नहीं था? कौन सा स्थान अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का महत्वपूर्ण केंद्र नहीं था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा आगरा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगरा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का महत्वपूर्ण केंद्र नहीं था। दिए गए विकल्पों में कानपुर, झांसी और लखनऊ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के महत्वपूर्ण केंद्र थे। कानपुर के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो नाना साहब और तात्या टोपे ने किया था। झांसी का नेतृत्व किसने किया था? रानी लक्ष्मीबाई ने किया था। लखनऊ में विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के कारणों का विश्लेषण करते हुए अंग्रेजों तथा मुसलमानों के बीच मेल मिलाप की वकालत की? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के कारणों का विश्लेषण करते हुए अंग्रेजों तथा मुसलमानों के बीच मेल मिलाप की वकालत की? तो किसने किया था? Option C sir Syed Ahmad Khan ने। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। व्याख्या देखते हैं, इंपॉर्टेंट है, व्याख्या आप लोग जरूर देखिएगा, इसको स्किप बिल्कुल मत करिएगा। ठीक है, सर सैयद अहमद खान ने अपनी पुस्तक an essay on the cause of Indian revolt में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के कारणों का विश्लेषण करते हुए अंग्रेजों और मुसलमानों के बीच मेल मिलाप की वकालत की थी। उनके प्रयासों से अलीगढ़ क्रांति की शुरुआत हुई। उन्होंने मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, वर्तमान में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। इंपॉर्टेंट है, मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। और किसने किया था? तो सर सैयद अहमद खान ने इसकी स्थापना की थी। बाद में यही, यही क्या बना? तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से किसने अंग्रेजों के विरुद्ध अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के संघर्ष में भाग नहीं लिया था? निम्न में से किसने अंग्रेजों के विरुद्ध अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के संघर्ष में भाग नहीं लिया था? तो ऑप्शन बी टीपू सुल्तान ने। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। टीपू सुल्तान ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में भाग नहीं लिया था। वह मैसूर का शासक था तथा चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। तात्या टोपे तथा नाना साहब ने कानपुर से और रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किया था। ठीक है, नेक्स्ट है, नाना साहब का दूसरा नाम क्या था? इंपॉर्टेंट है, नाना साहब का दूसरा नाम क्या था? तो option B Dhondu Pant. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र नाना साहिब का दूसरा नाम धोंडू पंत था। उन्होंने कानपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया। तात्या टोपे का वास्तविक नाम, ये भी इंपॉर्टेंट है, तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? तो रामचंद्र पांडुरंग। कुंवर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जगदीशपुर का नेतृत्व किया था। ठीक है, नेक्स्ट, कानपुर में गदर का नेतृत्व किसने किया था? कानपुर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो ऑप्शन डी नाना साहब ने। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कानपुर में अठारह सौ सत्तावन के गदर का नेतृत्व नाना साहब ने किया था। ब्रिटिश नायक कैंपबेल ने कानपुर में इस विद्रोह का दमन किया था। इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कि कानपुर में विद्रोह का दमन किसने किया था? तो कैंपबेल ने किया था। तात्या टोपे ने कानपुर में विद्रोह के नेतृत्वकर्ता नाना साहब की सहायता की थी। रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी में तथा बेगम हजरत महल ने कहाँ पे? तो लखनऊ में विद्रोह का नेतृत्व किया था। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह निम्न स्थानों पर हुआ था, उनका सही क्रम बताइए। सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहाँ पे हुई थी? तो बैरकपुर में इसकी शुरुआत हुई थी, फिर उसके बाद मेरठ में, फिर आपका दिल्ली, फिर झांसी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बैरकपुर में उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन मंगल पांडे ने शुरू किया था। उसके बाद मेरठ में दस मई अठारह सौ सत्तावन, दिल्ली में बारह मई अठारह सौ सत्तावन, झांसी में जून अठारह सौ सत्तावन। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित ब्रिटिश व्यक्तियों में से किसने स्वीकार किया था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था? इंपॉर्टेंट है, निम्नलिखित ब्रिटिश व्यक्तियों में से किसने स्वीकार किया था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था? तो ये किसने कहा था? तो डिजरैली ने। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा डिजरैली। बेंजामिन डिजरैली ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की व्यापकता को देखते हुए उसे राष्ट्रीय विद्रोह कहा था। डिजरैली ब्रिटेन कंजर्वेटिव पार्टी के नेता और लेखक थे। वे दो बार प्रधानमंत्री बने थे। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था? इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बख्त खान को। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
बख्त खान एक पख्तून था। इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी में सूबेदार के पद पर कार्य किया। बख्त खान ने अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह में ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ विद्रोह कर दिया तथा मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की सेना में कमांडर इन चीफ के रूप में शामिल हो गया था। बहादुर शाह ने इस विद्रोह के दौरान बख्त खान को साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था। इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहां से प्रारंभ हुई? इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहां से प्रारंभ हुई थी? तो मेरठ से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मेरठ। अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष को बी डी सावरकर ने अपनी पुस्तक the Indian war of independence में भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम माना है। इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को किसने भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम माना है? तो बी डी सावरकर ने माना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत 10 मई को मेरठ की तीसरी, तीसरी कैवलरी रेजिमेंट से माना जाता है। यहाँ के सैनिकों ने चर्बी युक्त कारतूसों को छूने से मना कर दिया तथा अंग्रेजी प्रशासन के खिलाफ खुलेआम विद्रोह कर दिया तथा इन्होंने 12 मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली पर अधिकार कर लिया। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ कहाँ से माना जाता है? तो मेरठ से माना जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट, रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में सामना करना पड़ा। इंपॉर्टेंट है, रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में किससे सामना करना पड़ा? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ह्यूरोज से। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रानी लक्ष्मीबाई का विवाह, रानी लक्ष्मीबाई का विवाह मराठा शासित झांसी राज्य के राजा गंगाधर राव नेवलकर के साथ हुआ था, परंतु इनके कोई संतान न होने पर लॉर्ड डलहौजी ने व्यपगत सिद्धांत के आधार पर सन अठारह सौ तिरपन में झांसी राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया। इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कि हड़प नीति के तहत झांसी को ब्रिटिश साम्राज्य में कब मिलाया गया था? तो अठारह सौ तिरपन में मिलाया गया था, ये भी ध्यान रखिएगा। 17 जून अठारह सौ अट्ठावन को झांसी की आज़ादी के लिए अंग्रेज जनरल ह्यूरोज के खिलाफ लड़ते हुए ग्वालियर में वीरगति को प्राप्त हुई। 17 जून नहीं, 18 जून को इनकी मृत्यु हुई थी, ये ध्यान रखिएगा। 18 जून अठारह सौ अट्ठावन को रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लखनऊ में किसके नेतृत्व में आगे बढ़ा? अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लखनऊ में किसके नेतृत्व में आगे बढ़ा? तो option A Begum of Awadh, option A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 4 जून अठारह सौ को बेगम हजरत महल के नेतृत्व में लखनऊ यानी अवध में विद्रोह का शुभारंभ हुआ। बेगम हजरत महल को ही बेगम ऑफ अवध के नाम से भी जाना जाता है। ये अवध के नवाब वाजिद अली शाह की दूसरी पत्नी थी। ठीक है, वाजिद अली शाह की दूसरी पत्नी थी बेगम हजरत महल। नेक्स्ट है, नाना साहब का कमांडर इन चीफ कौन था? इंपॉर्टेंट है, पूछा गया प्रश्न है। नाना साहब का कमांडर इन चीफ कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Tatya Tope. Option C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रामचंद्र पांडुरंग येवलकर इनका पूरा नाम था, ठीक है, ने नाना साहब के साथ मिलकर अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया। जब अंग्रेजों ने कानपुर पर आक्रमण किया तो नाना साहब की सेना का कमांडर इन चीफ यानी सेनापति तात्या टोपे को नियुक्त किया गया। ठीक है, नेक्स्ट है, अजीमुल्ला खान सलाहकार थे। इंपॉर्टेंट है, अजीमुल्ला खान सलाहकार थे किसके? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नाना साहब के। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अजीमुल्ला खान नाना साहब के सलाहकार तथा सचिव थे। इन्हें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का कर्णधार माना जाता है। नाना साहब ने अजीमुल्ला खान को अपनी पेंशन अर्जी देकर इंग्लैंड भेजा था। नेक्स्ट है, कुंवर सिंह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के एक प्रमुख नायक थे। वह निम्नलिखित में से किससे संबद्ध थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बिहार से संबंधित थे ये। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा बिहार। कुंवर सिंह का जन्म 23 अप्रैल 1777 को बिहार के भोजपुर जिले के जगदीशपुर गांव में हुआ था। इंपॉर्टेंट है, कुंवर सिंह का जन्म 23 अप्रैल सत्रह सौ सतहत्तर को बिहार के भोजपुर के जगदीशपुर गांव में हुआ था। इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लेते हुए 27 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को दानापुर के सिपाहियों एवं भोजपुरी जवानों के साथ मिलकर इनका नेतृत्व करते हुए आरा नगर पर कब्जा कर लिया था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? तो जयपुर नहीं था। ऑप्शन बी जयपुर। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में क्रांति के केंद्र अजमेर, नीमच तथा औवा थे, जबकि जयपुर क्रांति का केंद्र नहीं था। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत 28 मार्च अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद में सैनिक विद्रोह से हुई थी।
नेक्स्ट है, भारत में शिक्षित मध्यम वर्ग ने, आ चुका है प्रश्न, तो ऑप्शन सी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से तटस्थता बनाए रखी थी। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम की असफलता के प्रमुख कारणों में शिक्षित मध्यम वर्ग का विद्रोह से तटस्थता रखना भी शामिल किया जाता है। ये पॉइंट भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ये जो आपका क्या है, असफलता के कारण में गिना जाता है इसको। नेक्स्ट है, मिलान करना है, एक तरफ जो है नायक दिया है और दूसरी तरफ उनका कार्य क्षेत्र दिया है। देखते हैं, बख्त खान ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व कहाँ से किया था? तो दिल्ली से किया था। मौलवी अहमदुल्ला, मौलवी अहमदुल्ला ने कहाँ से किया था? तो ये अवध हो जाएगा। कुंवर सिंह ने कहाँ से किया था? तो कुंवर सिंह ने आरा से किया था। नाना साहब ने कहाँ से किया था? तो कानपुर से किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा बख्त खान ने दिल्ली से, मौलवी अहमदुल्ला अवध से, कुंवर सिंह आरा से और नाना साहब कहाँ से? तो कानपुर से। नेक्स्ट है, इसमें भी मिलान करना है। एक तरफ सूची वन में क्रांतिकारियों के नाम दिया है और सूची टू में स्थान दिया है। देखते हैं, पहला है नाना साहब। नाना साहब का संबंध कहाँ से था? तो कानपुर से। नवाब हामिद अली खान, इनका संबंध कहाँ से था? तो दिल्ली से था। मौलवी अहमद उल्लाह, इनका संबंध लखनऊ से था और मनीराम दीवान का संबंध असम से था। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नाना साहब का संबंध कानपुर से था और नवाब अली खान का संबंध दिल्ली से और मौलवी अहमद उल्लाह का संबंध लखनऊ से और मनीराम दीवान का संबंध असम से। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा पामस्टन। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का बिगुल बजा उस समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री विस्काउंट पामस्टन थे। भारत में इस समय लॉर्ड कैनिंग गवर्नर जनरल के पद पर था। उस समय गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। नेक्स्ट है, आधुनिक इतिहासकार जिसे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता संग्राम की पहली लड़ाई कहा था। आधुनिक इतिहासकार जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था, तो option C B D Savarkar ने कहा था। इंपॉर्टेंट है ये, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत के महान इतिहासकार, भाषाविद, समाज सुधारक, क्रांतिकारी विनायक दामोदर सावरकर का जन्म 28 मई अठारह सौ तिरासी ईस्वी को नासिक के भगूर गांव में हुआ था। उन्होंने 1940 में पूना में अभिनव भारत 1940 नहीं 1904 होगा। 1904 में पूना में अभिनव भारत नामक एक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना की। बी डी सावरकर ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को स्वाधीनता की पहली लड़ाई कहा था। इन्होंने 1906 में स्वदेशी का नारा दिया तथा विदेशी कपड़ों की होली जलाई। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार था। इंपॉर्टेंट है, भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार कौन था? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, S N Sen. Option D इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सुरेंद्र नाथ सेन, इनका पूरा नाम था सुरेंद्र नाथ सेन। अठारह सौ सत्तावन के भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के सरकारी इतिहासकार थे। इन्हें भारत सरकार ने अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ उनसठ के बीच घटित स्वाधीनता संग्राम की घटनाओं को लिखने के लिए चुना। इन्होंने इसी आधार पर 1857 नाम की किताब उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित की। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का निम्नलिखित में से कौन सा कारण नहीं था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कौन सा कारण पूछ रहा नहीं था? पहला है, या अफवाह की ब्रिटेन वासियों ने बाजार में बिकने वाले आटे में गाय और सुअर की हड्डियों का चूर्ण मिलाया था, यह आपका सही है। दूसरा है, या भविष्यवाणी की प्लासी युद्ध की शताब्दी पर 23 जून अठारह सौ सत्तावन को ब्रिटिश शासन का अंत होगा, ये भी सही है। ब्रिटिश शासन से सामान्य जन में असंतोष था, ये भी आपका क्या है, करेक्ट है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। या भविष्यवाणी की ब्रिटिश शासन के अंत के साथ कलयुग का अंत होगा और रामराज फिर से आएगा, ये कोई कारण नहीं था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों में से एक कारण या भविष्यवाणी की ब्रिटिश शासन के अंत के साथ कलयुग का अंत होगा और राम राज्य फिर से आएगा, यह गलत है। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भारतीय जनमानस में अंग्रेजों के प्रति असंतोष की भावना से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके बारे में यह माना गया कि वह अठारह सौ सत्तावन में ब्रिटिश के विरुद्ध षड्यंत्रकारी सन्यासियों और फकीरों का नेता था? इंपॉर्टेंट है, निम्नलिखित में से किसके बारे में यह माना गया कि वह अठारह सौ सत्तावन में ब्रिटिश के विरुद्ध षड्यंत्रकारी सन्यासियों और फकीरों का नेता था? तो option D Nana Sahib, option D इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में ब्रिटिश के विरुद्ध षड्यंत्रकारी सन्यासियों और फकीरों का नेता नाना साहब को माना जाता है। इन्होंने कानपुर में विद्रोह कर कानपुर को अंग्रेजों से जीत लिया। नाना साहब पेशवा वंश के थे और इनका नाम क्या था, अन्य नाम क्या है, तो धोंडू पंत। ठीक है, धोंडू पंत के नाम से भी इन्हें जाना जाता है।
नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान चिनहट के युद्ध में ब्रिटिश के विरुद्ध लड़ने वाले विद्रोही का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान चिनहट के युद्ध में ब्रिटिश के विरुद्ध लड़ने वाले विद्रोही का नाम क्या है? तो option A Ahmadullah Shah, option A इसका राइट आंसर हो जाएगा। 30 जून अठारह सौ सत्तावन को चिनहट की कठौता झील के पास चिनहट की प्रसिद्ध लड़ाई हेनरी लॉरेंस के नेतृत्व में ब्रिटिश सेना व वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले मौलवी अहमदुल्ला शाह फैजाबादी के बीच लड़ी गई। इस युद्ध में ब्रिटिश सेना परास्त हो गई। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले मौलवी अहमदुल्ला शाह के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? देखते हैं इसमें। पहला है, आमतौर से उसे डंका शाह या ढोल वाले मौलवी के रूप में जाना जाता था। बिल्कुल सही है, मौलवी अहमदुल्ला को डंका शाह या ढोल वाले मौलवी के रूप में जाना जाता था, ये सही है। वह चिन्हट की प्रसिद्ध लड़ाई में लड़ा था, अभी हमने ऊपर पढ़ा, बिल्कुल सही है। वह हेनरी लॉरेंस के कमान के अधीन ब्रिटिश फौज द्वारा मारा गया था, नहीं मारा नहीं गया था, ये आपका गलत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अहमदुल्ला शाह फैजाबाद के मौलवी के रूप में प्रसिद्ध अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह के प्रमुख व्यक्ति थे। मौलवी अहमदुल्ला शाह को विद्रोह के लाइट हाउस के रूप में जाना जाता था। अवध की विद्रोही सेना का नेतृत्व बरकत अहमद और मौलवी अहमदुल्ला शाह ने किया था। चिनाट की लड़ाई में बरकत अहमद को विद्रोहियों के मुख्य सेना अधिकारी घोषित किया गया था। ब्रिटनी सेना का नेतृत्व हेनरी मोंटगोमरी लॉरेंस ने किया था, जो अंततः रेजिडेंसी लखनऊ में मारा गया था। बरकत अहमद और मौलवी के नेतृत्व में विद्रोही सेना ने यह भयंकर लड़ाई जीती थी। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? इसमें पूछ रहा है कौन सा सही है। पहला है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हैदराबाद के निजाम द्वारा समर्थित नहीं था, ये आपका क्या है, सही है। दूसरा है, अनहैप्पी इंडिया पुस्तक के लेखक दीनबंधु मित्र थे, नहीं ये तो गलत है। देखिए इसमें होना चाहिए कौन सा सही है, ठीक है, हाँ ठीक है, पहला आपका सही है। दूसरा है, अनहैप्पी इंडिया पुस्तक के लेखक दीनबंधु मित्र थे, नहीं, अनहैप्पी इंडिया किसकी पुस्तक है, तो लाला लाजपत राय की पुस्तक है। दीनबंधु मित्र की पुस्तक कौन सी है, तो आपका नील दर्पण, ठीक है, नील दर्पण दीनबंधु मित्र की पुस्तक है। बाकी आपका झांसी की रानी को ग्वालियर के सिंधिया घराने ने शरण दी थी, ये गलत है। मंगल पांडे ने दिल्ली की ओर सिपाही अभियान का नेतृत्व किया था, ये भी गलत है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
इस क्रांति की शुरुआत 10 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को मेरठ से हुई, जो धीरे धीरे कानपुर, बरेली, झांसी, दिल्ली, अवध आदि स्थानों पर फैल गई। क्रांति की शुरुआत तो एक सैन्य विद्रोह के रूप में हुई, लेकिन समय के साथ उसका स्वरूप बदलकर ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध एक जनव्यापी विद्रोह के रूप में हो गया, जिसे भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा गया। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दिनों में इनमें से किसे डंका शाह के नाम से जाना जाता था? अभी हमने पढ़ा किसे, तो ऑप्शन बी मौलवी अहमदुल्ला शाह को डंका शाह के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन बी मौलवी अहमदुल्ला शाह दक्कन के कुतुब शाही परिवार से संबंधित थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दिनों में इन्हें डंका शाह के नाम से जाना जाता था। इन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व फैजाबाद में किया था। इंपॉर्टेंट है ये। कैंपबेल ने यहाँ के विद्रोह को समाप्त किया था, इसको भी ध्यान रखिएगा। फैजाबाद के विद्रोह का दमन किसने किया था? तो कैंपबेल ने किया था। कानपुर का भी इसने किया था। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? करा कौन सा सही नहीं है? पहला है, इस विद्रोह का हर जगह शिक्षित अभिजन भारतीय द्वारा पूरे हृदय से समर्थन किया गया। नहीं, इसमें तो आपका शिक्षित वर्ग क्या था, दूर था, तो यही आपका मुझे लग रहा है गलत होगा। देखते हैं और क्या दिया ऑप्शन में। हाँ ठीक है, वही होगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन का भारतीय विद्रोह, जिसे प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम, सिपाही विद्रोह और भारतीय विद्रोह के नाम से जाना जाता है, ब्रिटिश शासन के विरुद्ध एक सशस्त्र विद्रोह था। यह विद्रोह दो वर्षों तक भारत के विभिन्न क्षेत्रों में चला। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को बर्बरता और सभ्यता के बीच युद्ध किसने कहा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को बर्बरता और सभ्यता के बीच युद्ध किसने कहा था? तो टी आर होम्स ने कहा था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। टी आर होम्स ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को बर्बरता और सभ्यता के बीच युद्ध की संज्ञा दी है। इस क्रांति को आउट्रम ने हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र, इंपॉर्टेंट है, आउट्रम ने क्या कहा इसके बारे में? तो हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र कहा है। डिजरैली ने इसे राष्ट्रीय विद्रोह, डिजरैली ने क्या कहा इसे? राष्ट्रीय विद्रोह। मजूमदार ने इसे सैन्य विद्रोह की संज्ञा दी है। इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है। टी आर होम्स ने क्या कहा है इसे? तो इसे सभ्यता और बर्बरता के बीच युद्ध की संज्ञा दिया था, टी आर होम्स ने दिया था। ठीक है, आउट्रम ने हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र कहा है और डिजरैली ने इसे राष्ट्रीय विद्रोह माना है और आरसी मजूमदार ने क्या माना है? इसे सैन्य विद्रोह माना है मजूमदार ने। ठीक है, सैन्य विद्रोह। और इसे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम किसने माना है? तो बी डी सावरकर ने। ठीक है, नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला इसमें विद्रोहियों का कोई स्पष्ट राजनैतिक परिप्रेक्ष्य नहीं था, बिल्कुल सही है, विद्रोहियों का कोई स्पष्ट राजनीतिक परिप्रेक्ष्य नहीं था, ये सही है। जीनत महल ने अंग्रेजों से अपनी सुरक्षा के लिए संधि वार्ता की, ये भी सही है। विद्रोहियों को मौलवी अहमदुल्ला द्वारा नेतृत्व प्रदान किया गया था, बिल्कुल सही है, फैजाबाद से इन्होंने नेतृत्व प्रदान किया था। केंद्रीय नेतृत्व द्वारा विश्वासघात के कारण विद्रोही असफल हो गए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक दो तीन इसमें सही है। देखते हैं उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर में विद्रोह का प्रारंभ मंगल पांडे नामक सैनिक द्वारा अपने एडजुटेंट की हत्या से प्रारंभ हुआ। लॉर्ड डलहौजी की व्यपगत नीति के शिकार राजाओं और जमींदारों ने भी अपने राज्य प्राप्ति के उद्देश्य से ही विद्रोह किए। अतः यह कहा जा सकता है कि विद्रोहियों का कोई राजनीतिक परिप्रेक्ष्य नहीं था। अठारह सौ अट्ठावन में फैजाबाद में आंदोलन का नेतृत्व मौलवी अहमदुल्ला ने किया, जिसे जनरल रेंडर ने दबा दिया। एक मार्च अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी को लखनऊ की नवाब साहिबा बेगम हजरत महल ने अपने पुत्र विजरिस कादिर के संरक्षक के रूप में आंदोलन प्रारंभ किया, जिसे अंग्रेज जनरल कैंपबेल ने दबा दिया था। ठीक है, ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही प्रश्न, ठीक है, और इसके आगे हम लोग किसान और अन्य जन आंदोलन के प्रश्नों को करेंगे, तो इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर बताइएगा। ठीक है, ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.